कभी कभी ऐसा होता है कि सब कुछ अच्छा चलता रहता है और अचानक ही सारे काम बिगड़ जाते हैं। ज्योतिष के अनुसार ऐसा बुरी नज़र की वजह से हो सकता है। जब कोई व्यक्ति हमारी सफलता और सुख से जलता है तो वह हमारे लिए लगातार बुरा सोचते हुए हमारी ओर एकटक देखता रहता है, तो उसकी बुरी नज़र लग सकती है। जो लोग कमज़ोर इच्छा शक्ति वाले होते हैं उन्हें दूसरों की बुरी नज़र जल्दी लगती है। ज्योतिष में कुछ ऐसे संकेत बताए गए हैं जिनसे मालूम हो सकता है कि व्यक्ति को किसी की बुरी नज़र लग गई है। सबसे पहला संकेत है कि बुरी नज़र लगने के बाद व्यक्ति बार बार बीमार होने लगता है। जब नकारात्मकता हावी होती है तो व्यक्ति के स्वभाव में गुस्सा बढ़ जाता है। छोटी छोटी बातों में ही बहुत ज़्यादा गुस्सा आने लगता है। व्यक्ति मानसिक तनाव महसूस करने लगता है। कहीं भी किसी भी काम में मन नहीं लगता। अगर घर पर किसी की बुरी नज़र लग जाए तो घर में अक्सर झगड़े होने लगते हैं। जिस व्यक्ति को किसी की बुरी नज़र लगती है उसे डरावने सपने आने लगते हैं। अगर व्यक्ति को बुरी नज़र लगी है तो वह अमावस्या और पूर्णिमा तिथि पर बेचैन रहता है। तो आपको बुरी नज़र से बचने के लिए क्या उपाय करना चाहिए? अगर किसी को बुरी नज़र लग गई है तो घर में पीली सरसों, गुग्गल, लोभान और गाय का घी मिलाकर धूप जलाना चाहिए। ये उपाय सूर्यास्त के समय करें और इसके लिए गाय के उपले यानी कंडे का उपयोग करें। व्यक्ति को हनुमान चालीसा का जाप करना चाहिए। घर में साफ सफाई रखना चाहिए। नकारात्मक विचारों से बचना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। Deshi Bhakti चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।